हलो फ्रेंड्स मैं अमित का ट्यार और आप देख रहे हैं टेक अफ्तार दोस्तो इस वीडियो मैं आज आपको एक ऐसी कंप्यूटर एसेसरी के बरे में बताऊंगा जिसके थूँ आप अपने किसी भी लैपटाप को टच स्क्रीन लैपटाप में कनवर्ट कर सकते हैं दोस्तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे जिससे आगे जो भी मेरे वीडियो आएं उनके अपडेट्स आपको मिलते रहे हैं दोस्तो जिस डिवाइस के मैं बात कर रहा हूँ ये डिवाइस आपके किसी भी एग्जिस्टिंग पीसी को भी टच स्क्रीन पीसी में कनवर्ट कर सकता है दोस्तो इस डिवाइस का नाम है एरबार ये विंडोज 8 और 10 और साथ में Macbook Air पे भी काम करता है दोस्तो एरबार आपके डिस्प्ले पे एक Invisible Light प्रोजेक्ट करता है जिसकी वज़े से आपका जो Non-Touch Screen Laptop है वो Touch Screen Laptop में कनवर्ट हो जाता है दोस्तो एरबार को यूज़ करना बहुत ही आसान है इसमें आपको कोई Manual पढ़नी की जरूरत नहीं है कोई Installation का जंजट नहीं है बस आपको इसे अपने USB पोर्ट में लगाना है और आपका Laptop Touch Screen में कनवर्ट हो जाएगा एरबार के साथ आपको एक Magnetic Strip मिलेगी जिसे आपको अपने Laptop की स्क्रीन की नीचे दो जगह लगाना होगा उसे लगाने के बाद में जो एरबार जो डिवाइस है उसे आप उस Magnetic Strip के उपर चिपका देते हैं वहाँ पर जैसे Magnetic की वज़े से चिपक जाएगी और आप उसे USB में प्लग करेंगे उस डिवाइस को तो आपका टच स्क्रीन वर्ग करना शुरू कर लेगा गार वाद की पीचरस हैं इसमें आप अपने लैपटाप की स्क्रीन को पिंच कर सकते हैं जूम इसमें यरबार में कोई बैटरी कोई नहीं होती है नहीं कोई इसमें अलग से को सिस्टम होता है simply आपको सिर्फ अपने USB port में device को plug करना है और आपका touch screen चालो हो जाता है जब आप laptop को shut down करना चाहें तो जो magnetic strip लगी हुई है उधर से आप अपने air bar को हटाईए USB port से device को eject कर दीजे और साथ में आपका normal PC में convert हो जाता है तो इस तरीके से आप अपने laptop से इस device को हटा भी सकते हैं और जब चाहें तब इसे लगा भी सकते हैं ये device अभी तीन size में available है 15.6 और 14 इंच में और 13.3 इंच में आपका MacBook Air के लिए भी available है इसे आप Amazon के थूँ आडर कर सकते हैं तो दोस्तों अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए अपने दोस्तों साथ और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें थैंक यू